कपड़े का पूर्व सिकुड़ना। कपड़े को सिकुड़े बिना सिलने से वस्त्र का रूप बिगड़ सकता है। इसलिए यह बहुत आवश्यक है कि आप कपड़े का पूर्व सिकुड़ने का तरीका सीखें। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप कपड़े को सिलने से पहले उसका पूर्व सिकुड़न कर पाएँगे। कपड़े का पूर्व सिकुड़ उसको धोकर किया जा सकता है। इसके लिए पहले आप कपड़े के कच्चे किनारों को ओवरलॉक या जिगजैग कर लें ताकि कपड़े की बुनाई खुल न जाए। फिर कपड़े को धोइए और सुखाइए जैसे आप वस्त्र को धोते और सुखाते हैं। कपड़े का पूर्व सिकुड़ उसको दबाकर भी किया जा सकता है। इसके लिए आपको कपड़े पर इस्त्री डालनी होगी, वो आवश्यक ताप पे जो कपड़े के फाइबर पर निर्भर करता है। अगर आपके पास स्टीम इस्त्री नहीं है तो आप गीले कपड़े का इस्तेमाल कर सकते हैं। यह कपड़े के प्रकार पर निर्भर करेगा कि कपड़े के पूर्व सिकुड़ने के लिए पानी या इस्त्री का प्रयोग किया जाए। विशेष करके ऊन और रेशम के कपड़े के पूर्व सिकुड़न के लिए धोने के बजाय दबाना चाहिए। ऊनी कपड़े को धोने से वह खराब हो सकता है और रेशम को धोने से उसकी चमक चली जाती है, मगर कुछ ऊनी और रेशम के कपड़े हैं जो धुल सकते हैं। इसी के साथ हम इस पाठ के अंत में पहुँच चुके हैं। चलिए हम स्मरण करें कि हमने इस पाठ में क्या सीखा। कपड़े को पानी में पूर्व सिकुड़ने से पहले उसके कच्चे किनारों को जिगजैग या ओवरलॉक कर लें। आप कपड़े को पूर्व सिकुड़ने के लिए इस्त्री भी कर सकते हैं, वो आवश्यक ताप पे जो कपड़े के फाइबर पर निर्भर करेगा। अगर आपके पास स्टीम इस्त्री नहीं है तो आप गीले कपड़े का इस्तेमाल करें। ऊन और रेशम के कपड़े के पूर्व सिकुड़न के लिए धोने के बजाय इस्त्री डालना चाहिए। आपने अब कपड़े को कैसे पूर्व सिकुड़ना सीख लिया है। विभिन्न प्रकार के कपड़ों को इस्त्री कैसे करते हैं, यह सीखने के लिए हमारा अगला पाठ लीजिए।